हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल master plumber में। अभी हम जानेंगे इस brass elbow टी सॉकेट के बारे में कि इसमें कितने Thread होते हैं, कितने चूड़ियाँ होती हैं, कितना गुना होता है, उसके बारे में अभी हम जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि इस नल को हमें इस brass elbow टी सॉकेट के पॉइंट में कितने राउंड इस तरह से कसना चाहिए, कितना Thread, कितना चूड़ी हमको इस तरह से नल को चढ़ाना चाहिए, उसके बारे में भी अभी हम जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि इस नल को हमको कम से कम कितना राउंड चढ़ाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा कितना राउंड कसना चाहिए, उसके बारे में भी अभी हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये brass elbow टी सॉकेट जो भी है, इसका हिंदी अर्थ होता है ब्रास का पीतल। आप देख सकते हैं ये सभी पीतल के होते हैं। और पीतल होने से क्या फ़ायदा है कि एक तो ये मजबूत होता है और दूसरा ये फ़ायदा होता है कि इसमें जंग नहीं लगता है। और जितने भी नल के पॉइंट होते हैं वो सभी हाफ इंच के ही होते हैं। आप देख सकते हैं ये सभी हाफ इंच का है और इसमें Thread भी जितना है वो सभी सेम होता है, किसी में कम किसी में बेसी नहीं होता, सभी में सेम होता है, चाहे वो पाइप का साइज कोई भी हो। जैसा कि आप ये brass elbow का साइज अभी देख लेते हैं, इसका साइज है पौना इंची गुने हाफ इंच का। ये cpvc में सभी brass elbow टी सॉकेट जो भी है सभी cpvc का है। तो इसमें पाइप का साइज जो भी हो, लेकिन ये जितना भी होगा वो सभी हाफ इंच के होंगे, क्योंकि ये जो नल होता है इसका भी Thread हाफ इंच का ही होता है। जितना भी बाथरूम फिटिंग्स होते हैं, चाहे वो मिक्सचर हो, शावर हो, एंगल कोक हो या नल हो या टू इन वन बीब का हो, जो भी है, जितना भी Thread होता है वो सभी हाफ इंच के होते हैं। और ये जितने भी पॉइंट होते हैं वो सभी हाफ इंच के होते हैं और सभी का जो Thread है वो सेम ही होता है, चाहे वो पाइप का साइज पौना हाफ हो या एक हाफ हो या सवा हाफ हो या फिर हाफ हाफ हो, लेकिन ये सभी हाफ इंच का ही होगा और सभी में Thread सेम ही होंगे। चाहे सवा हाफ का भी होगा तो उसका भी चूड़ी जो सो सबका सेम ही होगा। तो चलिए जानते हैं कि इसमें Thread कितने होते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये ब्रास टी में गिनती करते हैं कि इसमें Thread कितने होते हैं। तो सभी brass elbow टी सॉकेट में जो Thread है वो सात से आठ होते हैं, चूड़ी सात से आठ होता है, गुना सात से आठ होता है। तो चलिए गिनती करते हैं। तो यहाँ गिनती करते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। कहीं पर से आप गिनती करेंगे तो सात होगा और कहीं से आप गिनती करेंगे तो आठ होगा। आप एवरेज में मान लीजिए मान लीजिए कि जितने भी चूड़ी होते हैं ये बड़ा हाफ इंच के, वो सात से आठ होते हैं, चाहे वो सॉकेट का हो या एल, brass elbow का हो या ब्रास टी का हो। अब हम जानते हैं कि इस नल को हमको इसमें कितना राउंड लगाना चाहिए, कितना राउंड कसना चाहिए। तो कम से कम हमको इसमें इस तरह से तीन से चार राउंड लगाना चाहिए, तीन से चार चूड़ी चढ़ाना चाहिए। वो कहाँ पर चढ़ाते हैं तीन से चार चूड़ी? जैसे हम कभी-कभी बाथरूम में जब नल कसते हैं तो उसमें टाइल्स लगने लगा रहता है और उस पर जब सीपी कैप फलेंचा लगाते हैं तो पॉइंट अंदर हो जाने की वजह से तीन से चार ही चूड़ी चढ़ता है कोई कोई पॉइंट में। तो हमें तीन से चार चूड़ी तक चढ़ा सकते हैं, उससे कम हमको नहीं चढ़ाना चाहिए। उससे कम में क्या हुआ कि टाइट भी ज़्यादा मजबूत भी नहीं हो पाएगा और क्या होगा कि लीकेज होने का भी डर रहता है। तो इसलिए हमको कम से कम तीन से चार राउंड तक चढ़ा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमको इस नल को इसमें छः से सात राउंड लगाना चाहिए। उससे ज़्यादा राउंड अगर हम लगाते हैं, कसते हैं तो फुल टाइट हो जाएगा और उससे क्या होगा, अगर उससे भी ज़्यादा टाइट करेंगे या तो ये नल यहाँ से टूट सकता है, क्रैक हो जाएगा और या फिर ये brass elbow फट सकता है। brass elbow हो या टी हो या फिर सॉकेट हो, जो भी है वो फट सकता है। तो इसलिए हमको कम से कम छः से सात राउंड ही लगाना चाहिए। अगर मान लेते हैं कि हम इस तरह से चूड़ी चढ़ा रहे हैं और मेरा नल सात राउंड में बिल्कुल ही टाइट हो गया, तो हम अब उसको टाइट करने के और भी इस, इस नल को मान लेते हैं कि मेरा टी इस तरह से सीधा है, अब हमको इस नल को इस तरह से सीधा करने के चक्कर में सीधा करना नहीं हो रहा, टाइट फुल हो गया, तो हमको क्या करेंगे, इस नल को फिर से खोल लेंगे और उसके बाद इस पर बढ़िया से टेपलन टेप पर लगा करके इस पर टेपलन टेप पर ही हमको ऐसे भी टाइट करना है। तो टेपलन टेप पर ही टाइट करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये टेपलन टेप लगा हुआ है, तो इस तरह से हम टाइट करेंगे तो इस टेपलन टेप पर ही हम बिल्कुल टाइट कर देंगे। कभी भी ऐसे भी हम टेपलन टेप ही लगा करके टाइट करते हैं तो टेपलन टेप पर टाइट कर देंगे। हमेशा टेपलन टेप पर ही लोड दे करके हमको टाइट करना है। ये नहीं कि हम कम से कम दो चार राउंड टेप लगा दिए उसके बाद फुल टाइट कर दिया, सीधा करने के चक्कर में नल को तोड़ दिए या फिर बड़ा से टी सॉकेट को फाड़ दिए, तो ये गलत बात है। फिर से हम इसको रिटर्न कर लेंगे और उसके बाद हम टेपलन टेप फिर से थोड़ा सा लगा करके टेपलन टेप पर ही हमको सीधा करना है और उसी पर हमको टाइट रखना है। तो इस बात को हमको बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। और टेपलन टेप को हम हमेशा पंद्रह से बीस राउंड नॉर्मली लगाएंगे, किसी किसी में ज़्यादा भी लग जाता है। और टेपलन टेप नॉर्मल वाला है, कमज़ोर वाला है और बढ़िया वाला है तो पंद्रह से बीस राउंड में या ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस राउंड में हो जाता है, बहुत हो गया। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि इस brass elbow टी सॉकेट का जो Thread होता है, चूड़ी होता है, वो सभी सात से आठ ही जो होते हैं, सात से आठ Thread होते हैं, सात से आठ चूड़ी होता है। और इसको हमको कम से कम तीन से चार राउंड लगाना चाहिए नल को, चाहे जो भी बाथरूम फिटिंग्स है, जैसे नल हो गया, मिक्सचर हो गया, शावर हो गया, एंगल हो गया, जो भी बाथरूम फिटिंग है। और और ज़्यादा से ज़्यादा हमको इस चूड़ी को ज़्यादा से ज़्यादा हमको छः से सात राउंड लगाना चाहिए। और हमेशा टेपलॉन टेप पर ही जोड़ देकर जोड़ दे करके हमको टाइट करना है। और फुल टाइट होने पर अगर सीधा नहीं हो रहा तो उसको हम फिर से खोल करके
थोड़ा सा टेपलन टेप दे करके फिर से टाइट कर लेंगे।
इसी तरह plumbing का वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel master plumber को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक भी कर दे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।